सर हम पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन मन ही नहीं करता। हम किताब लेके बैठते हैं, चार लाइन पढ़ते हैं, मन इधर उधर भागता है, हम कंसंट्रेट ही नहीं कर पाते। तो भाई ये सिर्फ आपकी नहीं, आजकल बहुत सारे स्टूडेंट की ये प्रॉब्लम हो गई है। तो हेलो एवरीवन, उसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर मैं आपके सामने आ गया हूं। एक छोटी सी कोशिश है कि मैं आपकी जो है लाइफ में थोड़ा सा इंपैक्ट डाल पाऊं। तो आज हम बात करेंगे कि how to study when you don't feel like studying. आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन पढ़ना ज़रूरी है, तो कैसे पढ़ें? तो भाई इस चीज को मैंने आइडेंटिफाई किया है कि बेसिकली चार ऐसी वजह हो सकती है, उनमें से आप अपनी वजह देखो। ये चार वजह ऐसी हो सकती हैं, ये चार सीन्स बन सकते हैं कि आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा या आप पढ़ नहीं पा रहे। पहला कि आप अभी-अभी या रिसेंटली किसी एग्जाम में फेल हो चुके हैं और दोबारा उसी एग्जाम के लिए आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा। दूसरा, आप सोशल मीडिया या फोन चलाने के एडिक्ट हो चुके हैं, आपका बार-बार फोन की तरफ ध्यान जाता है, फोन उठा लेते हैं। तीसरा है लेजीनेस या फिर प्रोक्रेस्टिनेशन, मतलब टालना कि भाई कल से कर लेंगे, आज थोड़ा आराम कर लेता हूं, अभी आराम कर लेता हूं, फिर पढ़ लूंगा। तीसरा है आपका फ्रेंड सर्कल। हो सकता है आपका सर्कल बार-बार आपको कहीं ले जाता हो, बुला लेता हो, आपको पढ़ने ना देता हो, या फिर गेमिंग सर्कल भी बनने लगे आजकल कि गेम का एक ग्रुप बन गया है कि आप गेम खेलो भाई, पबजी खेलो, ये खेलो, वो खेलो, फ्री फायर, पता नहीं कौन-कौन से गेम आपके उनके जो है सर्कल बन रहे हैं। तो भाई ध्यान से सुनना और जरूर जो अगर आप ध्यान से सुनोगे और इन चीज़ों को इंप्लीमेंट करने की कोशिश करोगे तो आप बिल्कुल इस चीज़ से छुटकारा पा सकते हो और आप भी जो है पढ़ाई में ज़्यादा अच्छा कर पाओगे। और हो सकता आप किसी एग्ज़ाम के लिए पढ़ रहे हो या हो सकता आप किसी जॉब के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है, तो दोनों में आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो सबसे पहले केस की बात करते हैं कि अभी-अभी किसी एग्ज़ाम में फेल हुए हो। देखो भाई, failure are part of life, हम फेल होते हैं, ज़रूरी थोड़ी है मतलब हर, अब एक बात बताओ, आपका अगर कोई एग्जाम 10 लाख बच्चे दे रहे हैं और उसमें सिर्फ आपके 1000 बच्चे सेलेक्ट होने हैं, 500 होने हैं, तो भाई जो बाकी के बच्चे हैं वो तो कभी दोबारा एग्जाम ही नहीं देंगे, ऐसे सारे थोड़ी सेलेक्ट हो जाएंगे। और ज़रूरी है कि आप ही हो उस 400 वाली लिस्ट में या 1000 वाली लिस्ट में। हो सकता है आप किसी कारणवश फेल हुए हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप थक के हार मान जाओगे। आपको क्या करना, अगर आप फेल हुए हो, दोबारा पढ़ने का मन आपको बनाना पड़ेगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको उस पेपर को उठाना है। अगर आपने ऑफलाइन दिया था उसको देखो, ऑनलाइन दिया था उसको निकालो, ठीक है, उसको देखो, आप उसको एनालाइज करो कि मेरा क्यों नहीं हुआ, कौन से ऐसे सेक्शंस थे जो मेरे वीक रह गए, वो पेपर अवेलेबल नहीं है, मॉक टेस्ट उठा लो, बहुत सारे फ्री मॉक टेस्ट अवेलेबल रहते हैं, एक मॉक टेस्ट दो और अपने उन सब्जेक्ट्स को, उन वीक पॉइंट्स को एनालाइज करो और उनको टाइम देना शुरू कर दो। क्योंकि यहाँ पे आप सोचते हो भाई दोबारा से पढ़ना पड़ेगा, वही सारी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, वही चीजें पढ़नी पड़ेगी। भाई जो आपकी कमी है उनको दूर करो ना, जो गलती आपने उसमें की है उसको दूर करो ना, तो आप जो है धीरे धीरे उनको अगर करोगे दूर तो आपका स्कोर बढ़ने लगेगा। और मॉक टेस्ट दो, वीकली मॉक टेस्ट दो, वीकली मॉक टेस्ट दोगे तो आपको प्रोग्रेस दिखेगी, यू विल फील मोटिवेटेड और आप और ज्यादा अच्छे से मेहनत करोगे। दूसरे केस पर आते हैं सोशल मीडिया एडिक्शन या फोन का एडिक्शन। भाई ये बहुत ज्यादा बढ़ रहा है और सबसे तेजी से फैलने वाली बीमारी है ये, ठीक है, कोरोना से भी तेज। तो यहां पे भाई आपका इसके लिए आपको क्या करना है, देखो मैं दो सुझाव देता हूं। पहला, छोड़ दो सोशल मीडिया, बंद कर दो, बंद कर दो, यूज ही मत करो, टाइम दे दो उसको कि भाई ये पूरा दिन मैं अगर चार घंटे पढ़ता हूं तो मैं फिर आधा घंटा चलाऊंगा, बीच में नैप ले लो, nap in the sense lap ले लो कि आप क्या किया आपने भाई एक घंटे का, एक घंटे में पांच मिनट, एक घंटा पढ़ाई की पांच मिनट चलाना है, एक घंटा पढ़ाई की पांच मिनट चलाना है, ऐसे अपने आप को बूस्टर्स दो, धीरे धीरे आपका यूज कम हो जाएगा और यूज कम हो जाएगा तो आपका अपने आप सोशल मीडिया कम हो जाएगा। दूसरा दूसरा एक और तरीका है मेरे पास कि आप सोशल मीडिया चलाते चलाते भी पढ़ सकते हो, वो ये है कि आप एक ऐसा दोस्त बनाओ, ऐसे दोस्त से बात करो, और जाहिर सी बात है अपोजिट जेंडर वाला ही ज्यादा मोटिवेट करता है आजकल तो, ठीक है। तो आप क्या करो, एक दोस्त बनाओ और उस पर पढ़ाई की बातें करो, पढ़ाई की बातें, अपने आप को टारगेट्स दो कि भाई आ, इतनी देर में तुम्हें ये करके आना है, ये मेरे को ये, क्योंकि दोनों आप सेम एज के होगे तो दोनों को ही पढ़ाई करनी है, तो ऐसे आप वो करो, एक दूसरे को टारगेट्स दो, चैलेंजेस दो कि भाई इतना करना है आज तेरे को, फिर मैं पूछूंगा या पूछूंगी, आपको ऐसे करके पढ़ाई करनी है। तो आपको धीरे धीरे वो जो सोशल मीडिया एडिक्शन था वो आपके लिए फ्रूटफुल भी बन सकता है कि आप उसको यूज करते करते साथ में जो है आप अपनी तैयारी इंप्रूव कर सकते हो। तीसरा है भाई लेजीनेस या टालने की बीमारी। भाई टालने की जो हैबिट है ना, उसको तो आपको क्यों आती है, वो इसीलिए आती है क्योंकि आपके पास करने के लिए बहुत कुछ होता है। जब बहुत कुछ करने को होता है तो आपके अंदर एक हैबिट आ जाती है, यार कर लूंगा, अभी ज्यादा है, थोड़ा सा रेस्ट रेस्ट ले लेता हूं, रेस्ट नहीं कर लूंगा कल से पक्का, आज थोड़ा एक घंटा रेस्ट।
ये वाली चीज आती है जब आपको ज्यादा काम दिखता है। तो आपको इसमें क्या करना है भाई, आपको क्या करना है, उस काम को डिवाइड कर लेना है। अगर आपको वो एक वीक में करना है, डिवाइड इट, आज इतना, आज इतना, आज इतना। स्मॉल टारगेट, स्मॉल टारगेट्स दिखेंगे आपको तो आप जो है डेली टारगेट, स्मॉल टारगेट्स दिखेंगे तो आप इजीली उसको टैकल कर पाओगे, कंप्लीट कर पाओगे और फाइनली आपको पता भी नहीं चलेगा कब आपने अकम्प्लिश कर लिया। मैं आपको एक बताता हूं, एक बार मुझे पूरे बीस असाइनमेंट बनाने थे, टाइम था मेरे पास मात्र एक हफ्ते का। बीस असाइनमेंट, वो बीस असाइनमेंट थे जो मैं पिछले तीन महीने से डिले कर रहा था, वो मुझे एक वीक में करने थे। अब मैं बीस असाइनमेंट करने की सोचता तभी यार कर लूंगा, ठीक है, लेकिन फाइनली मैंने क्या किया, मैंने एक शेड्यूल बनाया कि भाई आज ये वाले चार करने, आज ये वाले चार, ये एक हैवी हो गया, ये लाइट वाला, ये जल्दी हो जाएगा, ये वो हो जाएगा। ऐसे करके मैंने डेली डेली किया। जब मुझे दिखाई दिया भाई बीस से सोलह रह गए, भाई दस रह गए, भाई पांच ही रह गए, भाई दो ही रह गए मुश्किल वाले, बस खत्म। जब आपको ऐसा होता दिखेगा तो आप motivation अपने आप आएगी अंदर से, आप अपने अंदर से ही उस चीज को फील कर पाओगे और आप बहुत अच्छा कर पाओगे उसके अंदर। उसके बाद है भाई फ्रेंड सर्कल या गेमिंग सर्कल। भाई इसका तो क्या ही कहूं मैं, आपको अपनी जिंदगी नहीं दिखाई दे रही, आपको अपना कैरियर नहीं दिखाई दे रहा, आपको अपना फ्यूचर नहीं दिखाई दे रहा जो आप इसके पीछे खराब कर रहे हो। सीधा सा है इसका लॉजिक, कुछ ऐसा कहो या ऐसा करो कि ये खराब हो जाए। कैसे? फ्रेंड सर्कल अगर इतना बेकार है भाई, आपको जब उनको अपनी नहीं पड़ी, आपको उससे अलग होना है, अलग होना आपको। कुछ भी बहाना बनाओ, दो दिन बोलो भाई मम्मी नहीं आने दे रही, भाई पापा नहीं आने दे रहे, भाई ये हो गया, मैं नहीं आ रहा, ठीक है, छोटे छोटे उससे लड़ाई कर लो, बेशक छोटी छोटी बातों पे लड़ाई कर लो, मुंह बना लो, भाई तूने ऐसा कहा था मैं नहीं बात कर रहा तेरे से, कट जाओ उससे, काटने की कोशिश करो और धीरे धीरे आप फील करोगे कि वो आपसे कट चुके और उनको इतना फर्क भी नहीं पड़ रहा और आप अपनी पढ़ाई कर पाओगे, आपका कैरियर बनेगा। तो इस चीज को आपको करना पड़ेगा भाई। गेम कम कर दो, गेम अकेले खेल लो, सर्कल वाला सबसे खराब है, किताब लेके बैठे पढ़ने बैठे, इंटरेस्ट सा आया, इतने मैसेज आ गया, भाई जल्दी आ जाओ स्क्वाड। भाई नहीं पढ़ना है आपको, अवॉइड करो, ग्रुप बने हैं लीव कर दो, कह दो भाई व्हाट्सएप डिलीट किया था लीव हो गया, काम है मेरे को, दो दिन बाद खेलूंगा, दो दिन में नहीं खेल पाऊंगा। ऐसे धीरे करके अपने आप को कट ऑफ करो, तभी कुछ अचीव कर पाओगे। आपकी लाइफ है तभी वैल्यू बनेगी जब आप कुछ करोगे, जब आप एक अच्छी जॉब पे होगे या फिर अच्छा अर्न कर रहे होगे तभी आपकी वैल्यू बनेगी। अभी जो दो तीन साल आपको जो वैल्यू दिख रही है ना, वो नहीं रहेगी मेरे भाई, अगर आप पढ़ोगे नहीं तो, ठीक है।
तो भाई आज से ही शुरू कर दो, ठीक है, इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना, देख लो आपका कौन सा केस है, उस हिसाब से आपको चीज़ों को इम्प्रूव करना है। लेकिन फिर भी कोई आपको डाउट क्वेरी रह जाती, कोई दिक्कत आती, मैं आपके साथ खड़ा हूं, नीचे कमेंट कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, टेलीग्राम का लिंक है, कहीं से भी जुड़ जाओ। अगर आपको इन फिर भी कोई दिक्कत आती है, मुझ तक बात को पहुंचाओ, मैं कोशिश करूंगा कि आपकी चीज़ें रिजोल्व कर पाऊं, ठीक है। तो आई होप आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज़ मिली होगी इस वीडियो से। तो यार एक बार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर कर दो यार, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाओ, ठीक है, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग और नॉलेज औरों तक पहुंचो, क्या पता कोई दोस्त आपका दिक्कत में हो, आप पढ़ पाते हो लेकिन वो नहीं पढ़ पाता हो, तो उस तक इस वीडियो को शेयर करो। ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, उस तक पहुंचाओ ताकि किसी का भला हो पाए, ठीक है। चलो मिलते हैं ऐसी ही वीडियो में, ठीक है। Thank you very much.